रखा जी नमुश्कार नमुश्कार वदनमंत्री जी आपका बहुत धन्यवात शबार प्रोथ में आपना के सुपेच्छा जानाई आप एक बड़ा दाइत्व निभाने जा रही है इसे में कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है और आपका हाथ मेरे सर पे है मेरा सं अच्छा जी मुझे आपका मैसेज मिला था करता हूं कि बीजेपी कायरकरताओं से बात करता रहूं मैं जानता हूं आप बंगाल की विपरित राजनितिक परिस्टितियों में प्रचार कर रही है जब आपका नाम गोशित हुआ तो क्या माहोल क्या था क्या लगा लुगों आपको क्या परितितियों का सामना भी करना पड़ता होगा क्या हो रहा है मैं जरा पूरा चित्र समझना चाहता हूं सब्सक्राइब करेगा और इलेक्षन कमिशन निस्पक्ष मतदान हो इसके लिए हमेशा प्रतिवत होता है हम भी आशा करेंगे कि एलेक्षन कमिशन आपकी पीड़ा समझें कि आपने 2011 से अपने वोट नहीं दिया है तो यह बहुत ही दुखत बात है कि बंगाल में किस फ्रकार से सरकारों ने वहवार किया है लेकिन देखा जी जब यह आपका नाम गोशित हुआ आपको चुनावक में केंडिडेट बनाया वो जब समाचार मिला तो आपके पडोस में अडोस में और आप जी इतना बड़ी लड़ाई लड़ी हो सब में क्या मेसेज गया सबका कैसा रिस्पॉंस है लड़ेंगे क्योंकि उन्होंने हमारी लड़ रही है हम उनकी लिए लड़ेंगे जो जमीन जो सन्मान लोटाए जाए इसके लिए पूरा करूशिश करेंगे देखा जी अभी जो मैं सुन रहा हूँ आपको मुझे लगता है कि भारती जन्ता पार्टी ने आपको उमिद्वार बना करके बहुत बड़ा काम किया है क्योंकि राजनीती में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो ये कहेंगे जिसने आपका विरोध किया उसका भी भला हो ये आप बहुत बड़ी बात पता रही हो और मैं सच पता तो हूँ देश जब जानेगा कि रेखा पात्रा इस विचार के रखती हैं और सारा देश आप पर गरव करेगा मुझे बहुत अच्छा लगा आपके विचार सुन करके रिखा जी मुझे पता लगा है कि बसीहाट में जनता विशेश रूप से महलाए ये आपको बहुत सने दे रही हैं और अब जब चुनाओं के मैदान में उतरी हैं तो अब क्या बातावरन है उनकी घर की बेटी हों में और उन्होंने मुझे चाती है ये सुनकर बहुत कूष हों में और इलेक्षन पे उतर के हमें लग रहा है उनका पूरा सापोर्ट मिलेगा मुझे और उन्होंने जब पुरा सपर्ट करेंगे तो ना हम उनके लिए और भी कुछ कर पाएंगे और हम भी गरीब गरीब करकी लड़की हों, किसी की घर की बेटी बहु हों तो यही बोलूंगा मेरे पती भी तामिल लाडू चेड़ना यूदर काम करती है हमारा फैमिली में बहुत दुक बहुत परिश्टरम करके उनका अमारा संगसर चलती है तो हम चाहेंगे, सबके लिए कुछ आईसे करेंगे जो बाहर न चाना पड़े सबको इधर कमपाणी मिले इधर काम करे और हमारा इधर से बेंगल से बाहर ना जाना पड़े इसलिए हम पूरा कवशिश करेंगे आपका जो आत्मविश्वास है ना आप जुरूर दिल्ली पहुचोगी और आप जुरूर चुनाव जित करके आओगी देखा जी संदेज खाली में आपने इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी हैं आप एक प्रकार से शक्ति स्वरूपा है आपने इतने ताकत्वर लोगों को जेल बेच दिया आपको अंदाजा है कि आपने कितने बड़े साहस का काम किया है हमारा संदेज काली की मा बैन की पुरा सापट थी इसलिए हम ये कर पाई सब और उनकी साथ लेकर चलेंगे हैं हम राम जी की तरह एक भाई एक बाप हमारी मिला है तो हम आपका छोटे बेटी की तरह हमारा साथ रहेगा रेखाई जी, हम सब मिल करके माता व बेहनों के सम्मान के लिए और सिरफ बशिराट नहीं पूरे बंगाल के लिए वहां के सम्मान के लिए, वहां के गवरों के लिए हमारी ये लड़ाई है और आप तो एक मेहनत कश्क परिवार से हैं बहुत मद्दूरी करके गुजरा करती हैं और इतना बड़ा सार्वजिनिक जीवन का जिम्मा मिला है बहुत बड़ा अंतर आया होगा लेकिन मैं आपको विश्वात दिलाता हूं कि मैं पूरी तरह आप लोगों के साथ रहूंगा द्यक्ति के दुरुप से भी मैं आप सबकी चिंता करूंगा रेका जी मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपका जो उच्छा देख रहा हूं वो मुझे बहुत प्रसंता हो रही है कि बंगाल तो सक्ति पूजा की भूमी है दुर्गा पूजा की भूमी है और आप उसी सक्ति का प्रिया है आप जिस मैनत से जिस हिंबत से काम कर रहे हैं वो बड़ी बात है संदेश खाली की महिलाओं के आवाज को देश के सामने उठाना यह कोई सामाने बात नहीं है और आपने जो साहस दिखाया है वो देखकर लग रहा है कि इस बार बंगाल के नारी शक्ति विशेस रूप से हमें आशिरवाद देगी बंगाल की उजवल बविश के लिए आशिरवाद देगी मैं जरूर कहूंगा कि जितना हो सके पस्चिम बंगाल के लोगों के बीच केंदर की बीजेपी सरकार के काम का इतनी बात जुरूर पहुंचाईए और अभी वहाँ जिस टीमसी पार्टी की सरकार है उससे तो लोग बहुत परिशान है बीजेपी सरकार की कितनी ही योजनाओ वहाँ टीमसी सरकार लागूई नहीं होने देती आप लोगों के बीच जाकर ये भी बताईए कि कैसे महां की टीमसी सरकार सरकार की योजनाओं में करप्शन कर रही है और अपना करप्शन चिपाने के लिए केंदर सरकार की योजनाओं के नाम भी बदल देती है पार्टी का एक-एक करकरता आपके साथ है और मेरी आपको बहुत-बहुत शुब कामना है सर अमारा संदेशकली में तो अभी 2011 से बहुत चूरी कर रहा है तना चूराये जा रही है तो किसी की पुरा साधी नसा से वोट दिये जाती तो आज ये दिन ना देखना पड़ती हम लोग भी चाहती है पुरा साधी निता के साथ हम भोट दे और हमारी मा बैन की संदमान रुका करे और भाई बैन जो भाईयों को उटा के मारा जा रही है ऐसे नहीं ना मारा जाए य जो बाइयों को मारा जा रही है वो उनकी बेटा नेहेने उनकी वाये वो मेरा भी भाई है और मेरा भी सवाने हम यह पूरी तरिश से देखेंगे उनकी साथ ऐसे दुर गटो ना भेशजिछ न हगटि हम उनकी साथ जाए नड़ाई उनकी घार-गर तर्क पाहंस देंग के सर्वगुन आपके अंदर है भले आप गरीब परिवार से हैं चलिए रिखाजी मेरी बहुत शुब कामना है आपको हिंबत के साथ आगे बढ़िए बहुत बहुत धन्यवार धन्यवार